दर्भंगा से मौझूद है माह साथ, प्रिंसी नमश्कार प्रिंस आप सुन पा रहे हैं? हाँ जी हाँ जी सर नमश्कार प्रिंसी, क्या सवाल आपका? बस बढ़िया सर, मैं सर ये जानना चाह रहा हूँ कि सर मैंने सेल के सेल कर देते, 100 सेर हैं सर किस बहु पे हैं? किस बहु पे खरदार है अपकी प्रिंस जीस में? सौ रुपए हैं? और ताइम फरिम क्या रखते हैं आप? चलिए, कि रंस सवाल है इनका स्टील अतार्टिफ इंडिया लिम्टेट शेयल को लेकर करीब 100 रुपे के भावव पर 100 शेयर इनके पास है आज खबर भी थी करीब 1.5 लाग करोड रुपे कमपनी निवेश करने वाली है 2025 अपनी कैपैसिटीज एडीशन को लेकर आपकी रहा गयती है सेयल पर क्या कर सकते हैं बिलकुल सईड होड नहीं करना चीए सेयल का स्टाक तो रिटन आंवेस्टेर तो ब्रॉपलेम में आ जाएगा रिटन आंवेस्टेर हर इनवेस्टेर के लिए बहुत इंपॉर्टन चीज होती है जिते कम समय में आप इनवेस्ट करके और ज्यादा पैसा मिलेगा यही ऐसे ही stock आपको ढूनने पड़ेंगे long term investor होने के पाउजूद आपको यह देखना है कि आपका return on investment कैसे बढ़ता जाए still authority का stock completely downtrend में metal sector भी अगर आप देखते हैं तो downtrend में है और commodity cycle भी हम downtrend में देखते नजर आ रहे हैं तो मेरा यह मानना है कि ऐसे stocks में इसे sector में आपको निवेश करना बराबर नहीं होगा आप इस sector से निकल के दूसरे कोई sector में आप निवेश कर सकते हैं जी चले इस बीच अब हमारा साथ हमारा अगले दर्शक है मौहमद जहांगीर है हमारा साथ राजस्तान से मुहमद, बोलिये, क्या है सवाल आपका है? हलो, सर जी? हलो? हाँ, जी, बोलिये, क्या सवाल है? सर जी, मैंने 500 शेयर लिये थे 276 में, तो इसको बेचू या रोकू कितना ओल्ड गई हूँ? किसके कौन से शेयर लिये थे? महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंज ओके, ओके, ठीक है, M&M Finance के 276 पर लिये थे न, 500 शेयर आपने एक बाद देख लेते हैं, बिकॉज ये टिपिकली जो, जिस स्पेस में ये है महिंद्रा फाइनेंज वो, NBFC में ये बहुत-बड़ा आउट पर्फरमर साबित होता नहीं है देरा अदर पोस्टो बॉइस लेकिन, फंडामेंटली ठीक कंपनी है 246 पर है, 30 रुपे का नुकसान है आपको फिलहाल, केरन क्या सलाह होगे आपकी, 276 पर लिया है इना बिल्कुल होल्ड करना चाहिए मेरे खाल से कि इदर बहुत-बड़ा डाउंट्रेंड नहीं दिखाए दे रहा है ये स्टॉक कंसरेट करता नजर आ रहा है और सपोर्ट के नजदीक है 230 एक बहुत बढ़िया सपोर्ट है इस स्टॉक के लिए उसके नजदीक है तो मेरा ये मानना है कि आप स्टॉप लोस लगाईए 220 का और होल्ड कीजिएगा आपको एक बाउंस बैक जरूर मिलेगा थोड़ा सा पूल बैक निफ्टी में आता है या फिनेंस सेक्टर में आता है तो एक पूल बैक जरूर मिलेगा इस पूल बैक में आपको करीबन 290 से 330 ये लेवल्स के नजदीक ये स्टॉक ट्रेड करता नज़र आएगा इन लेवल्स पे आप वापिस एक बार फोन करके रिव्यू ले लेना चाहिए कि क्या करें अगर 330 निकल जाता है तो एक बहुत बड़ी मूव इस स्टॉक में दिखाई देगी हम एक इंटरेस्ट रेट डाउन सेकल में हैं लॉंग टर्म तो मेरे खायल से सब फिनाइशल स्टॉक और आटो स्टॉक ये बहुत अच्छे परफॉर्म करते नज़र आएगे तो मेरा मानना है कि ट्रेंड भी उपर है ये सब रीजन्स है जहां पर मैं होल्ड करनी के सला दूँगा आपको जिम